हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel A to Z information पर। तो दोस्तों, आज हम इस video में आरडी स्कीम के बारे में सभी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे, वो भी हिंदी में। Post office RD scheme 2023 क्या है? पोस्ट ऑफिस की RD scheme, recurring deposit scheme, ऐसी जमा योजना है जिसमें आपको पाँच साल तक हर महीने एक निश्चित रकम जमा करनी पड़ती है। पाँच साल की अवधि पूरी होने के बाद आपकी कुल जमा, टोटल Deposit और कुल ब्याज, टोटल इंटरेस्ट को मिलाकर पूरा पैसा वापस मिल जाता है। इसका अकाउंट आप पोस्ट ऑफिस की किसी भी शाखा, ब्रांच में खुलवा सकते हैं। इसमें खाता खुलवाने, पैसा जमा करने और निकालने के नियम इस प्रकार हैं। कम से कम कितने रुपए से खोल सकते हैं खाता? Post office RD scheme में आप कम से कम एक सौ रुपये जमा करके अकाउंट खुलवा सकते हैं। इससे अधिक कितनी भी अधिक रकम आप जमा कर सकते हैं। अधिकतम जमा की कोई लिमिट नहीं है। बस यह ध्यान रखें कि अगले पाँच वर्षों तक हर महीने आपको उतनी रकम जमा करनी है। एक बात और, जो रकम आप जमा कर रहे हैं वह दस रुपए के गुणांक में होनी चाहिए। जमा पर कितने प्रतिशत का ब्याज मिलता है? पोस्ट ऑफिस के RD account पर इस समय अक्टूबर 2023 में छह दशमलव पाँच परसेंट प्रतिवर्ष की ब्याज दर, इंटरेस्ट रेट लागू है। उल्लेखनीय है कि भारत सरकार हर तिमाही क्वार्टर के पहले पोस्ट ऑफिस की सभी बचत योजनाओं की नई ब्याज दरों की घोषणा करती है। एक अक्टूबर 2023 से लागू हुई सभी ब्याज दरें अगले तीन महीनों तक यानी कि 31 दिसंबर 2023 तक लागू रहेंगी। पहली जमा से तय होती है हर महीने जमा की अंतिम तिथि। Post office RD account में हर महीने पैसा जमा करने की अंतिम तारीख इस बात पर निर्भर करती है कि आप अपने अकाउंट 15 तारीख के पहले खुलवाया है कि बाद में। अगर RD account किसी महीने की 15 तारीख तक खुल जाता है तो आने वाले सभी महीनों में हर महीने की 15 तारीख तक आरडी की किस्त जमा करनी पड़ती है। अगर RD account किसी महीने की 16 या बाद की तारीख में खोला गया है तो बाद के सभी महीनों में हर महीने की अंतिम तारीख तक पैसा जमा कर सकते हैं।
समय पर किस्त न जमा करने पर कितने प्रतिशत की पेनल्टी लगती है? अगर आप post office recurring deposit account की किस्त निर्धारित अंतिम तारीख तक नहीं जमा करते हैं तो बकाया रह गई जमा के एक परसेंट प्रतिमाह की दर से पेनाल्टी लगेगी। बाद के महीनों की किस्त आप तभी जमा कर पाएंगे जबकि पिछले बकाया वाले महीनों डिफॉल्टेड मंथ्स की किस्तें जमा कर दी जाएं और उनका पेनाल्टी भी जमा कर दिया जाए। लगातार कितनी किस्तें जमा न करने पर अकाउंट बंद हो जाएगा? अगर लगातार चार महीने तक post office recurring deposit RD account की किस्तें इंस्टॉलमेंट्स जमा नहीं करते हैं तो RD account बंद डिसकंटिन्यूड हो जाएगा। हालांकि अगले दो महीने के भीतर एप्लीकेशन देकर उसे दोबारा चालू कराया जा सकता है। अगर आप इस समय सीमा के भीतर अपना अकाउंट दोबारा चालू नहीं कराते हैं तो पूरी तरह से बंद डिसकंटिन्यूड हो जाएगा। अगर बीच के किसी अवधि के दौरान किस्तें जमा करने में प्रॉब्लम हो तो आप अपने अकाउंट की परिपक्वता अवधि मैच्योरिटी पीरियड आगे भी बढ़वा एक्सटेंड सकते हैं, लेकिन यह सुविधा आप तभी ले सकते हैं जबकि आपके अकाउंट में लगातार चार महीने तक डिफॉल्ट ना हुआ हो, इंस्टॉलमेंट्स जमा ना होने के कारण। एडवांस किस्तें जमा करने पर मिलती है छूट। अगर आप हर महीने किस्तें जमा करने के झंझट से बचना चाहते हैं तो कुछ महीनों की किस्तें इंस्टॉलमेंट्स एडवांस में भी जमा कर सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि एक बार में कम से कम छह महीनों की एडवांस किस्तें जमा होनी चाहिए। एक साथ छह महीने की एडवांस किस्तें जमा करने पर हर एक सौ रुपये पर दस रुपये की छूट मिलती है, जबकि एक साथ एक साल की किस्तें एडवांस जमा करने पर हर एक सौ रुपये पर चालीस रुपये की छूट मिलती है। तीन व्यक्ति तक साझा अकाउंट खुलवा सकते हैं। कोई भी वयस्क अडल्ट भारतीय नागरिक post office recurring deposit RD account खुलवा सकता है। एक व्यक्ति अपने नाम कितने भी RD account खुलवा सकता है। दो या तीन लोग तक मिलकर संयुक्त खाता जॉइंट अकाउंट भी खुलवा सकते हैं। संयुक्त खाता दो प्रकार से खुलवाया जा सकता है। जॉइंट ए टाइप अकाउंट, इस इस तरह के साझा अकाउंट में मैच्योरिटी अवधि के बाद पैसों का भुगतान सभी साझेदारों के नाम संयुक्त रूप से होता है।
जॉइंट पी टाइप अकाउंट, इस इस तरह के साझा अकाउंट में मैच्योरिटी अवधि के बाद पैसों का भुगतान किसी भी साझेदार के नाम लिया जा सकता है। बच्चे के नाम भी खुलवा सकते हैं RD account. आप अपने बच्चे के नाम भी पोस्ट ऑफिस आरडी अकाउंट खुलवा सकते हैं। अगर बच्चे की उम्र 10 साल से अधिक है और वह अपने हस्ताक्षर, सिग्नेचर से अकाउंट का संचालन कर सकता है तो वह खुद भी अपने नाम अकाउंट खुलवा सकता है। अगर बच्चा अपने हस्ताक्षर से RD अकाउंट का संचालन नहीं कर सकता तो फिर उसके नाम पर अभिभावक, गार्डियन की ओर से अकाउंट खोला जाएगा। बच्चे के वयस्क, अडल्ट होने तक उसके अकाउंट का संचालन अभिभावक की ओर से किया जा सकेगा। मैच्योरिटी के बाद पाँच साल के लिए आगे भी बढ़वा सकते हैं खाता। पोस्ट ऑफिस आरडी अकाउंट खाता खुलने की तारीख से पाँच साल पूरे होने पर परिपक्व, मैच्योर हो जाता है। उसके बाद आप चाहे तो पूरा पैसा निकाल सकते हैं या फिर अगले पाँच साल के लिए उस अकाउंट को विस्तार, एक्सटेंडेड भी करा सकते हैं। इसके लिए आपको खाता विस्तार कराने का एप्लीकेशन देना पड़ेगा। विस्तार किए गए अकाउंट पर वही ब्याज दर लागू होगी जो कि खाता खोलते वक्त लागू थी। विस्तार किए गए खाते को कभी भी बंद कराया जा सकता है, लेकिन बंद कराने पर सिर्फ पूर्ण वर्षों, कंप्लीटेड इयर्स के लिए ही RD अकाउंट के हिसाब से ब्याज मिलेगी। पूर्ण वर्षों के अलावा बाकी बचे हुए महीनों के लिए सिर्फ पोस्ट ऑफिस बचत खाता, पीओ सेविंग्स अकाउंट के हिसाब से ब्याज मिलेगी। इस तरह का खाता विस्तार आप आगे बिना किस्तें, इंस्टॉलमेंट्स जमा किए भी करवा सकते हैं। आवश्यकता होने पर तीन साल बाद भी बंद करा सकते हैं अकाउंट। कोई अनिवार्य जरूरत पड़ने पर आप पोस्ट ऑफिस आरडी अकाउंट को तीन साल बाद भी बंद करा सकते हैं। इसके लिए आपको उस ब्रांच में एप्लीकेशन लिखकर देना होगा जहां पर आपका अकाउंट खुला हुआ है। बीच में बंद कराए गए अकाउंट, प्रीमेच्योर क्लोज्ड अकाउंट पर आपको RD अकाउंट के हिसाब से ब्याज नहीं मिलेगी। इसकी बजाय आपको पोस्ट ऑफिस बचत खाते, पीयू सेविंग्स अकाउंट के हिसाब से ब्याज जोड़कर पैसा वापस मिलेगा। यहाँ तक कि अगर आपने पाँच साल की परिपक्वता अवधि, मैच्योरिटी पीरियड के एक दिन पहले भी अकाउंट बंद कराया है तो भी आपको सिर्फ बचत खाते के हिसाब से ही ब्याज मिलेगी।
नॉमिनी बनाने और खाता ट्रांसफर कराने की भी सुविधा। आप अपने post office recurring deposit account का नॉमिनी भी बना सकते हैं। पोस्ट ऑफिस से खाता खोलने का जो फॉर्म मिलेगा, इसमें नॉमिनी का नाम दर्ज करने का विकल्प होता है। नॉमिनी वह व्यक्ति होता है जिसे खाताधारक की मौत होने पर खाते में जमा रकम पाने का अधिकार होता है। खाता खोलते समय अगर नॉमिनी का नाम तय नहीं हो पा रहा है तो बाद में भी कभी भी नॉमिनी का नाम जुड़वा सकते हैं। खाता खोलते समय जिसका नाम आपने नॉमिनी के रूप में दर्ज करवाया है, आगे कभी उसे बदलना चाहे तो ऐसा भी कर सकते हैं। अकाउंट ट्रांसफर की सुविधा कब? निवास स्थान, रेसिडेंस या शहर बदलने की स्थिति में आप अपना post office recurring deposit account किसी दूसरे पोस्ट ऑफिस में ट्रांसफर भी करा सकते हैं। इसके लिए जिस पोस्ट ऑफिस में आपका Recurring Deposit अकाउंट है, वहां अप्लाई करना होगा। एक साल बाद अकाउंट से लोन भी ले सकते हैं। किसी इमरजेंसी या अत्यंत आवश्यक होने पर आप अपने post office recurring deposit account के आधार पर लोन भी ले सकते हैं, लेकिन यह सुविधा आपको निम्नलिखित शर्तों के आधार पर ही मिल सकती है। आपका रिकरिंग अकाउंट कम से कम एक साल पुराना होना चाहिए। आपके अकाउंट में बीते वित्तीय वर्ष के अंत तक जमा हुई रकम का 50 प्रतिशत तक ही लोन लिया जा सकता है। लोन के रूप में ली गई रकम आपको बाद में चुकता भी करनी पड़ेगी। इस पर 15 प्रतिशत सालाना के हिसाब से ब्याज भी देना पड़ेगा। लोन के रूप में ली गई रकम आप अपनी सुविधानुसार एक साथ या बराबर किस्तों में भी जमा कर सकते हैं। टैक्स छूट का नहीं मिलता फायदा। Post office recurring deposit account का सिर्फ एक नेगेटिव पहलू यह है कि इसमें जमा होने वाली रकम और उससे मिलने वाली ब्याज पर आपको किसी प्रकार की टैक्स छूट नहीं मिलती। इस अकाउंट में आप जो भी पैसा जमा करते हैं और पाँच साल में अकाउंट मैच्योर होने के बाद आपको जो भी रकम मिलती है, उसको आपकी टोटल इनकम में जोड़ा जाता है। संबंधित वित्तीय वर्ष के टैक्स स्लैब के हिसाब से अगर आपकी टोटल इनकम पर टैक्स देनदारी, टैक्स लायबिलिटी बनती है तो इनकम टैक्स भी चुकाना होगा। पोस्ट ऑफिस में आरडी अकाउंट कैसे खुलवाएं?
आप अपने निवास के नजदीक या अपनी सुविधानुसार किसी भी पोस्ट ऑफिस में इस अकाउंट को खुलवा सकते हैं। इसके लिए आपको पोस्ट ऑफिस से Recurring Deposit अकाउंट खुलवाने का फॉर्म लेना होगा, उसे भरकर निम्नलिखित डॉक्यूमेंट्स के साथ जमा करना होता है। किसी पहचान प्रमाण, आइडेंटिटी प्रूफ की photo copy, Aadhaar card, PAN card, ration card, driving licence आदि में से किसी एक की। निवास या पता प्रमाण की photo copy, Aadhaar card, ration card, driving licence आदि में से किसी एक की। फोटो, अपने दो नवीनतम पासपोर्ट साइज के photo. Post office RD calculator 2023। Post office RD calculator ऐसा ऑनलाइन डिजिटल उपकरण है जिसकी मदद से आप यह गणना कर पाते हैं कि हर महीने कितना पैसा जमा करने पर पाँच साल बाद कितनी रकम मैच्योरिटी अमाउंट वापस मिलेगी। नीचे हमने आपकी मदद के लिए सरल पोस्ट ऑफिस आरडी कैलकुलेटर दिया है।